Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज की इस वीडियो में देखेंगे ये सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है जो भी BA 1st semester में स्टूडेंट है, जो भी BA 1st semester की बात करने वाला हूं, और जिसमें हम सेमेस्टर में देखेंगे Sociology का पेपर के अंदर, Sociology के पेपर में आपसे बहुत ज्यादा Important question बनता है कि समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र में संबंध बताओ। समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र में संबंध क्या होता है, मैं आपको एक बार में एक्सप्लेन कर देता हूं। समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र में संबंध क्या होता है, बिल्कुल संबंध को एक बार में याद कर लेंगे। आप लास्ट तक इस वीडियो में बने रहना, मैं आपसे वादा करता हूं आपको ये याद हो जाएगा बड़े आसानी से। आप इस नोट्स को हमारे डाउनलोड करना चाहते हैं तो नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है टेलीग्राम का, टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाओ, वहां आपको ये पूरा पीडीएफ आपको मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन वही दे रखा है। और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना है, कोई भी दिक्कत आती है तो हमसे पूछ सकते हो, ठीक है, जिसका नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। अब देखो समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र में संबंध क्या होता है, तो देखो ध्यान से दो उत्तर की बात करने वाले हैं। समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र का संबंध कितना घनिष्ठ है। देखो समाजशास्त्र और अर्थ समा-, अर्थशास्त्र का जो संबंध है कितना घनिष्ठ है, अब बस ये लिखेंगे, ठीक है, कितना घनिष्ठ है ये हम देखेंगे इसमें। और क्या है, ये तथ्य इसी से स्पष्ट होता है, ये तथ्य इसी से स्पष्ट होता है कि वो कितना संबंधित है, कितना घनिष्ठ संबंधित है, कितना दूर रहता है, वो है। हम अब देखेंगे, यहां बोला गया है, इतना हम टॉपिक लिखने के बाद में लिखेंगे कि कुछ समय, कि कुछ समय पूर्व, मतलब कि पूर्व का मतलब होता है पहले तक, कहले, पहले कुछ समय पहले तक समाजशास्त्र को अर्थशास्त्र विषय के एक भाग के रूप में भी पढ़ाया जाता था। मतलब कुछ समय पहले क्या था कि समाजशास्त्र को अर्थशास्त्र विषय के रूप में भी पढ़ाया जा सकता था या जाता था, ठीक है, जाता था, पढ़ाया जाता था। अब यहां बोला गया है कि अर्थशास्त्र मनुष्य की आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करता है। अर्थशास्त्र होता है मनुष्य या फिर मानव है, मानव है, उनकी अर्थ क्रिया, आर्थिक क्रिया जो होती है, मतलब आर्थिक व्यवस्था जो होती है, आर्थिक क्रिया का अध्ययन करता है, आर्थिक व्यवस्था का अध्ययन करता है। इस प्रकार से भी कह सकते हैं कि अर्थशास्त्र होता है वो मनुष्य की आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करता है। जबकि यहां बोला गया है जबकि मानव, सॉरी, जबकि समाजशास्त्र मानव का समग्र रूप से अध्ययन करता है। जबकि समाजशास्त्र क्या है, मानव का जो समग्र रूप से अध्ययन करता है, और इस रूप में दोनों विज्ञानों में संबंध, देखो कह रहा है इस रूप में दोनों विज्ञानों में संबंध होना स्वाभाविक ही है। दोनों विज्ञानों में संबंध होना स्वाभाविक है, लेकिन यहां बोला गया है क्योंकि कोई भी आर्थिक संबंध सामाजिक दशाओं से अलग नहीं है। कोई भी आर्थिक संबंध है वो सामाजिक दशाओं से कैसा है बेटा, अलग नहीं है। उसके बाद बोला गया है कि जो मैकाइवर थे, मैकाइवर, मैकाइवर बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है वैज्ञानिक, एक, एक समाजशास्त्री थे, तो मैकाइवर के अनुसार उन्होंने बताया कि इस प्रकार से आर्थिक घटनाएं और सदैव सामाजिक समस्याओं और क्रियाओं का या क्रियाओं के समस्त स्वरूपों द्वारा निश्चित होता है या होती है।
और वे सदैव प्रत्येक प्रकार की सामाजिक अवस्थाओं और दिशाओं सॉरी और क्रियाओं को पूर्ण निश्चित या फिर पुराने से निश्चित या सुरजित कह सकते हैं या फिर सृजित या फिर रूपांतरित या फिर परिवर्तित करती है। अब यहां दोबारा से मैं एक्सप्लेन करता हूं, ध्यान रखो। जो मैकाइवर थे उन्होंने बताया कि इस प्रकार की जो आर्थिक घटनाएं हैं वो सदैव सामाजिक अवस्था, जो सामाजिक, जो कह सकते हैं जो सामाजिक आवश्यकताएं होती हैं उनकी क्रियाओं के समस्त रूपों या स्वरूपों के द्वारा निश्चित होती हैं। मतलब उनके यहां से ऐसे समझो कि जो मैकाइवर ने कहा कि जो इस प्रकार की जो आप ऊपर जो घटनाएं हमने पढ़ी थी वो प्रकार की जो आर्थिक घटनाएं सदैव सामाजिक आवश्यकताओं और क्रियाओं के समस्त स्वरूप द्वारा निश्चित होती हैं और वे सदैव प्रत्येक प्रकार की, वे सदैव प्रत्येक प्रकार की, देखो ये सदैव प्रत्येक प्रकार की सामाजिक आवश्यकताओं एवं क्रियाओं को पुनर्निश्चित, सृजित या रूपांतरित या फिर परिवर्तित करती है। अनेक समाजशास्त्री समस्याएं, अब देखो अनेक समाजशास्त्री जो समस्याएं थी जैसे विवाह की समस्याएं, अपराध, विवाह की समस्या, अपराध आदि भी आर्थिक क्रियाओं से प्रभावित रहती है। अब देखो आपने अपराध कर दिया तो आदि आर्थिक क्या है, आर्थिक क्रिया से प्रभावित रहेगी। और साथ ही समाजशास्त्र भी अर्थशास्त्र के अध्ययन पद्धतियों का भाग सॉरी लाभ उठाता है। उन्होंने कहा कि जो समाजशास्त्र है, Sociology है, वो भी अर्थशास्त्र के अध्ययन की पद्धतियों का लाभ उठाता है। और इस प्रकार दोनों ही विज्ञानों को एक दूसरे से सहायता लेनी पड़ती है। और इसी प्रकार क्या होता है कि जो समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र है उन दोनों को एक दूसरे से सहायता लेनी पड़ती है। तो बस इतना था इसमें संबंध। और नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र में अंतर क्या होता है। हमने अब संबंध देखा, नेक्स्ट में हम अंतर को देखेंगे। सभी लोग लाइक कर देंगे वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इस प्रकार से हमारे नोट्स को डाउनलोड कर पाएंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है टेलीग्राम का, जाकर सब्सक्राइब से ज्वाइन हो जाना और वहीं से नोट्स को डाउनलोड कर लेना। Thank you for watching this video, bye bye.